नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका अपने ज्योतिष सिखाने की श्रृंखला को जारी रखते हैं। बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में आज हम चर्चा करेंगे शश पंच महापुरुष rajyog के बारे में। इसके बारे में मैंने पीछे भी एक वीडियो में बताया था, पूर्ण रूप से और अच्छी तरह से आपको समझाने जा रहा हूं, क्योंकि बहुत सारे लोगों का ये आया कि शास्त्री जी आपने शश योग के बारे में हमें बताया, बट ये हमारी कुंडली में बन रहा है, पर जो आपने फल बताए वो हमें क्यों नहीं मिल रहे, इसके पीछे क्या रीज़न है, ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। क्योंकि ये अगर दस कुंडली में बनता है या फिर दस में से बनता है या फिर बीस कुंडली में बनता है, तो बीस कुंडली के अंदर कहीं ना कहीं ये छः लोगों को ही पूर्ण रूप से फल मिल पाता है। या अगर दस कुंडली के अंदर बनता है तो करीब करीब तीन लोगों को इसका पूर्ण रूप से फल मिल पाता है। ऐसा क्यों, ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहले शश योग कैसे निर्माण होता है और उसके क्या फायदे होते हैं, ये मैं आपको बताऊंगा। शश योग कैसे बनता है, अगर ये क्योंकि शनि से बनता है तो शनि अगर केंद्र में हो, शनि को केंद्र में होना चाहिए। केंद्र का भाव होता है पहला, चौथा, सातवां, दसवां। शनि को इन्हीं चार भाव में होना चाहिए। इसके अतिरिक्त किसी और भाव में होगा तो कंडीशन नहीं फुलफिल होगी। ये एक सिर्फ एक कंडीशन है। दूसरी, शनि अपनी ऊंच की राशि या शनि अपनी खुद की राशि सब राशि में होना चाहिए, यानी तुला राशि में शनि ऊंच का होता है और मकर और कुंभ ये दो राशि शनि की होती है। तो अगर शनि यहाँ मकर में भी बैठ गए तो भी शश योग हुए, शनि यहाँ पे ऊंच के होके बैठे तो भी शश योग है, और ग्यारह अगर कहीं पर भी केंद्र में हो और उसमें शनि आ जाए तो भी शश योग बनेगा, जिसे हम पूर्ण रूप से कहेंगे शश पंच महापुरुष rajyog. तो कहने का मतलब पहली कंडीशन शनि की ऊंच राशि और शनि की खुद की जो दो राशि हैं वो केंद्र में होनी चाहिए, यानी सात नंबर, दस नंबर और ग्यारह नंबर, इनमें से कोई केंद्र में हो और इनमें से किसी में भी शनि बैठा हो तो ये हुआ शश पंच महापुरुष rajyog. इनमें भी शनि अगर अपनी ऊंच की राशि में बैठेगा तो ये सबसे उत्तम बताया गया है, चाहे वो पहले में हो, चौथे में हो, सातवें में हो, दसवें में हो, किसी में भी हो। लगन का शनि, लगनस्थ लगनस्थ शनि अगर है, लगन में अगर शनि बैठा है तो ये बहुत अच्छा नहीं मानता, अच्छा नहीं माना जाता। यहाँ पे शनि कमजोर पड़ जाता है, पर क्योंकि अगर अपनी ऊंच की राशि में बैठा है और केंद्र में होके बैठा है तो निश्चित रूप से लगन में भी पूर्ण रूप से फल देगा, चाहे कमजोरी को पड़ जाए, दो से तीन परसेंट उसका प्रभाव कम हो सकता है, पर यहां भी, भी एक ऊंच कोटि का rajyog देगा। जैसे तुला राशि है, शनि यहाँ पे आके बैठेगा तो निश्चित रूप से फायदा मिलेगा। अब ये तो आपने समझ लिया कि शनि कैसे शश योग बनाता है। शनि केंद्र में होना चाहिए और अपनी खुद की राशि में या ऊंच की राशि में हो, ये सीधा सा सिद्धांत।
अब इसके फायदे क्या होते हैं, उसके बाद हम और थोड़ा टेक्निकल डिस्कशन करेंगे कि और क्या-क्या कंडीशन होनी चाहिए जिसमें पूर्ण रूप से फल आपको देखना चाहिए और पूर्ण रूप से फल आपको मिल सके। शश योग जिसकी भी कुंडली में मिलता है, एक बात तो आप समझिए, इसका जो फल मिलता है छत्तीस साल के बाद मिलता है। छत्तीस साल तक ये हो सकता है कि आपको सामान्य फल दे, और छत्तीस साल के बाद निश्चित रूप से थोड़ा परिश्रम करने के बाद, कर्म करने के बाद व्यक्ति जिंदगी के अंदर मान सम्मान, पद प्रतिष्ठा, यश, कीर्ति, जस प्राप्त करता है। ऐसे व्यक्ति एक ऊंच कोटि के उच्चाधिकारी, पॉलिटिक्स क्षेत्र में बहुत अच्छा, ऐसे व्यक्ति के अंडर में बहुत सारे लोग काम करते हों, अर्थात कोई इंडस्ट्रियलिस्ट या एंटरप्रेन्योर हो, तो ऐसे में ऐसे लोगों को देखा गया है, ऐसे लोगों को कि उनकी कुंडली में शश योग पाया गया हो। बहुत ही ऊंच कोटि सभी योग में शश योग सभी पांच जो पंच महापुरुष rajyog होंगे, भद्र पंच महापुरुष rajyog, मालव्य पंच महापुरुष rajyog, रुचक पंच महापुरुष योग, हंस rajyog और इसी प्रकार सस योग, सस पंच महापुरुष rajyog, इन सभी में सस पंच महापुरुष rajyog निश्चित रूप से फलित होता है। बाकी के थोड़ा ऊपर नीचे कर सकते हैं अपने फलों में, अगर कंडीशन बन गई तो शनि जरूर शश योग जरूर आपको फलित होगा छत्तीस साल के बाद। बट इसमें कुछ कंडीशंस आपको देखनी होगी, जैसे कि बहुत सारे लोग कहते हैं कि हमारा बन रहा है पर फल को नहीं मिल रहा, इसके बारे में भी चर्चा करेंगे। किस किस लगन में ये बनता है, तो मेष लगन में बनता है, क्योंकि अगर मेष लगन एक लगन लिखा होगा यहाँ पे तो यहाँ पे दस होगा, तो दस लगन होने के कारण शनि उसमें बैठेगा तो भी शश योग होगा। इसी प्रकार वृषभ लगन में शश पंच महापुरुष rajyog बनेगा, कर्क में बनेगा, सिंह में बनेगा, तुला में बनेगा, मकर में मिलेगा, कुंभ में मिलेगा। पर इनमें से वृषभ लगन में शश योग बनता है, तुला लगन में बनता हो, मकर लगन में बनता हो, कुंभ लगन में बनता हो, इन चार लगनों के अंदर सर्वश्रेष्ठ फल देगा। साथ ही साथ कुछ चीजों का आपको ध्यान देना है, जैसे कि किसी कुंडली में बन रहा हो पर उचित रूप से फल नहीं दे पा रहा हो, उसके पीछे रीजन हो सकता है कि शनि, क्योंकि शनि से बनेगा, सूर्य से अस्त हो। अब जरूरी नहीं है सूर्य यहीं पे बैठा हो, सूर्य अपने आगे शनि के आगे पीछे अगर भाव में होगा तो भी शनि को अस्त कर सकता है। साथ ही साथ शनि चलित कुंडली से अगर लगन में बैठा है तो दूसरे भाव से संबंध बना लेता हो, जैसे लगन में बैठा है तो दूसरे या बारहवें भाव से संबंध बना ले, और अगर दसम भाव में है तो आपका ग्यारहवें या नवम भाव से संबंध बना ले, तो ये पूर्ण रूप से पंच शश योग नहीं माना जाएगा। इसी प्रकार शनि की डिग्री बहुत कम हो, शनि बाल अवस्था में हो, मर्त अवस्था में हो, तो शश योग बनने के बाद भी वो जितना फल देना चाहिए उतना फल नहीं दे पाएगा। अगर केंद्र में हो और डिग्री कम हो तो आप जो है नीलम रतन धारण कर सकते हैं, अदरवाइज आप शनि का बीज मंत्र भी कर सकते हैं। एक चीज तो आपको क्या देखना है, शनि के अंश देखने हैं, चलित कुंडली में क्या प्रभाव देता है और सूर्य से अस्त तो नहीं है। षडबल में अगर शनि की स्थिति बहुत अच्छी है तो शश योग में उतना ही आपको फायदा मिलेगा। ये जितने भी आपको पॉजिटिव फल मिलेंगे ये शनि की महादशा, अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा में आपको मिलेंगे। शनि अगर अस्त है कुंडली के अंदर, शश योग बन रहा है, वृषभ लगन, तुला लगन, मकर लगन, कुंभ लगन के अंदर आप नीलम पहन सकते हैं। शश योग बन रहा है और शनि की डिग्री बाल अवस्था या मृत अवस्था में है तो फिर आप, और वृषभ लगन, तुला लगन, मकर लगन और कुंभ लगन में बन रहा है तो भी आप नीलम रत्न धारण कर सकते हैं। अगर वो चलित कुंडली से त्रिक भाव में शिफ्ट हो जाए, जैसे अगर सप्तम भाव से छठे या अष्टम भाव में आ जाए, लगन से बारहवें भाव में आ जाए, तो ऐसे में आप शनि का बीज मंत्र कर सकते हैं। तो दोस्तों बहुत ही सरल तरीके से कम शब्दों में हमने आज चर्चा करी शश योग के बारे में। क्या इसके फायदे होंगे, किस लगन में ये अपना महत्वपूर्ण रिजल्ट देते हैं, अच्छा रिजल्ट देते हैं, और अगर शश योग बन रहा है पर आपको अच्छे फल नहीं मिल रहे तो उसके पीछे क्या रीजन हो सकते हैं और क्या आप उपाय कर सकते हैं। तो दोस्तों धन्यवाद। वीडियो अगर अच्छी लगी तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। धन्यवाद।